Hello friends, Jagran Josh dot com के इस video में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सैयद सौबान। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि पांच जून को पूरे विश्व में मनाया जाता है world environment day. लेकिन मैंने सोचा कि आपको इसके बारे में कई सारे लोग होंगे जो जानकारी दे देंगे और खास करके हमारे चैनल पर भी आपको इसके बारे में जानकारी मिल जाएगी। लेकिन अगर आप career बनाना चाहते हैं environment की फील्ड में, आप प्यार करते हैं environment से और चाहते हैं कि उसी फील्ड में अपना career भी बनाएं, तो क्या ऑप्शंस हैं आपके पास, उस पर बात करने के लिए today we have with us Professor Anil Kumar, जो आपको बताने वाले हैं कि किस तरह से आप इस फील्ड में अपना career बना सकते हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है Professor Anil.
Thank you so much. सबसे ज़्यादा ज़रूरत है कि हमें environment को स्टडी करना पड़ेगा। जिस तरह की प्रॉब्लम आज हम फेस कर रहे हैं पिछले दो महीने से, जो हम लोग लॉकडाउन में बैठे हैं, कोविड की वजह से बैठे हुए हैं, ये एक छोटा सा वायरस था जो अनविजिबल है, आज उसने हमारे पूरे पर्यावरण को इस तरह का कर दिया कि हमें घर पे बैठना पड़ा। इसकी शायद कहीं ना कहीं जो environment की लैकुना रही हमारी ऑब्जर्वेशन की, मॉनिटरिंग की, कहीं ना कहीं हमने पर्यावरण के साथ कुछ ज़्यादतियाँ की है, उसी का नतीजा है कि आज हमें इस तरह के हैवॉक और प्रॉब्लम्स फेस करने को मिल रही है। तो जरूरी है कि हम अपने environment को अच्छे से मेंटेन करें, इकोसिस्टम को मेंटेन करें, और उसको मेंटेन करने के लिए जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, जो साइंस आज हमारे कॉलेज, स्कूल, यूनिवर्सिटीज में जो अवेलेबल है, जो इंस्टीट्यूट में अवेलेबल है, उसके थ्रू हम इसकी रिसर्चेज करें, इसकी मॉनिटरिंग करें, तो बहुत बड़ा स्कोप है। और इसका मॉनिटरिंग किसी एक डिसिप्लिन का, कोई मेडिकल साइंस का, कोई इंजीनियरिंग साइंस का, या कोई जूलॉजी का, या कोई बॉटनी का एक स्टूडेंट, या कोई केमिस्ट्री का स्टूडेंट अकेले नहीं कर सकता। हाँ, एक environment साइंटिस्ट एक इस तरह का होता है जिसने जूलॉजी भी पढ़ा होता है, बॉटनी और केमिस्ट्री तीनों ही पढ़े हुए होते हैं, और वो अपने इंटरेस्ट की वजह से जाके चाहे तो प्लांट की स्टडी कर सकता है, चाहे तो एनिमल की कर सकता है, चाहे तो क्लाइमेट की कर सकता है, चाहे तो पोल्यूशन की कर सकता है। So there are so many scope and there are so many institute who use to accept such scholars, such students, such resources कि जिनको नेचुरल रिसोर्स के बारे में भी पता हो, जिनको क्लाइमेट के बारे में भी पता हो, जिनको जी I S के बारे में पता हो, जिनको environmental पोल्यूशन के बारे में पता हो, जिनको लैंडस्केप चेंजेस के बारे में पता हो, जिनको लैंड यूज पैटर्न के बारे में पता हो, जिनको लाइव स्टॉक रेयरिंग के बारे में पता हो, एग्रीकल्चर पैटर्न पता हो, लोगों की सोशियो इकोनॉमिक्स पता हो। और जिस तरह के हाइडल और डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, इंडस्ट्रीज आ रही है, हाईवे अथॉरिटी के प्रोग्राम्स आ रहे हैं, उन सभी में भी environment का बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि बिना environment क्लियरेंस के कोई भी प्रोजेक्ट आप चला ही नहीं सकते इस देश में। तो जरूरी है कि जो environment का लॉट है हमारा, उसको हम ज्यादा से ज्यादा स्किल करके निकालें और ज्यादा से ज्यादा जो इंटरेस्टेड लोग हैं वही इसमें आए। ऐसा नहीं जिसका इंटरेस्ट नहीं है, जो फील्ड में नहीं जाना चाहता, क्योंकि ये लेबोरेटरी का साइंस नहीं है, इसमें आप लैब में बैठ के कुछ कर नहीं सकते। आपको सैम्पलिंग के लिए, आपको सर्वे के लिए, आपको मॉनिटरिंग के लिए फील्ड में जाना होता है। तो मेरे ख्याल से बहुत ज्यादा स्कोप है और हो सकता है आने वाले टाइम में जो आज डायरेक्शन देगा दुनिया को, वो एक एनवायरमेंटल साइंटिस्ट ही दे पाएगा।
क्योंकि उसको पता है कि कोपिंग मैकेनिज्म क्लाइमेट चेंज के साथ कैसे करना है, ग्लोबल वार्मिंग जो हो रही है उसको कैसे कंट्रोल करना है, जो हमारा सी लेवल बढ़ रहा है उसको हमें कैसे मैनेज करना है, जो हमें डेवलपमेंट के अर्बन एरिया में डेवलप होना है तो किस तरह से हमें बायोडाइवर्सिटी को अपने बचाना और अपना सस्टेनेबिलिटी के साथ में अपना सर्वाइवल भी इंश्योर करना है। तो इन सारी चीज़ों की जानकारी के लिए एक environmental बायोलॉजिस्ट या environmental फील्ड साइंटिस्ट ज़्यादा अच्छे से इन चीज़ों को एड्रेस कर सकता है और प्रॉब्लम्स को स्टेप बाय स्टेप एड्रेस भी कर सकता है।
तो देखिए, एक तो बात बिल्कुल साफ है कि जिस तरह से लॉकडाउन में हम रहे हैं, पूरा देश रहा है, पूरा विश्व रहा है, तो ये तो बात समझ में आ गई है कि environment कितना ज़रूरी है। और आपने देखा ही भी कि environment में कितने ज़्यादा आपको चेंजेस भी नज़र आए, जो कि खबरों के हिसाब से अगर हम देखें तो बहुत सारे चेंजेस भी दिखाई दिए। तो आपका environment बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अब उसके लिए environment को और ज़्यादा बचाने के लिए किसकी ज़रूरत है? एनवायरमेंटलिस्ट की ज़रूरत है। अगर बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो career बनाना चाहते हैं और टेन प्लस टू किया हुआ है उन्होंने, ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, तो कौन से ऐसे कॉलेजेस हैं, कौन से ऐसे इंस्टीट्यूशन हैं जहां पर जो है environment के लिए पढ़ाई की जा सकती है?
अगर आपका environment में जो सीधे सीधे भर्ती होती है वो आपका एक तो टेक्निकल जो होता है पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड लेता है, उसको तो सारे पॉल्यूटेंट्स देखने होते हैं, सॉइल में भी देखने होते हैं, वाटर में भी देखने होते हैं, एयर में भी देखने होते हैं, जो भी इंडस्ट्री का जो भी इंडस्ट्री सेटल होती है उसमें कैसे उन्होंने ट्रीटमेंट प्लान बनाए कि नहीं बनाए, वाटर ट्रीटमेंट प्लान बनाए कि नहीं बनाए, वो सारा मॉनिटर करने के लिए तो स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है, उसको तो पॉल्यूशन से रिलेटेड सारे जो एक्सपर्ट्स है वो चाहिए, वो मास्टर डिग्री मांगते हैं और जिसने दो साल का मास्टर डिग्री ग्रेजुएशन के बाद किया वो जा सकता है। इसी तरह से कई सारी इंडस्ट्रीज ऐसी हैं, कई सारी ऑटो इंडस्ट्री ऐसी है जो इको फ्रेंडली व्हीकल्स बनाना चाहते हैं, उनको ऐसे टेक्निकल स्कॉलर्स चाहिएंगे जो इंजीनियरिंग किए हों, जो टेक्निकल में मैकेनिकल इंजीनियरिंग हो या ऑटो इंजीनियरिंग किया हुआ हो, वो भी उसमें चाहिएगा। और इसी तरह जो आई I Ts हैं वो भी अपने लेवल पे, कंट्री लेवल पे जो कार्बन मॉनिटरिंग के प्रोग्राम चल रहे हैं या जो स्टडीज चल रही हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जिनको परस्यू कर रही है, उसमें आई I Ts ने भी पोल्यूशन में बीटेक करवाने शुरू कर दिए हैं। वो इंजीनियरिंग करते हैं और मास्टर डिग्री करते हैं और पी एच डी तक करते हैं। उसमें वाटर पॉल्यूशन को लेके, environment मॉनिटरिंग को लेके, एयर मॉनिटरिंग को लेके कई तरह के टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स भी हैं और बायोलॉजिकल साइंस, लाइफ साइंस और मेडिकल साइंस वाले भी बच्चे इनमें आते हैं। इस तरह से हम बात करें, अगर किसी को स्टडी करना है नेचुरल रिसोर्स के बारे में, बायोडाइवर्सिटी के बारे में, ह्यूमन सर्वाइवल के बारे में, या बायोडाइवर्सिटी को बचाने के लिए हमें पहले तो ये देखना पड़ेगा कि ये एग्जिस्ट कहाँ करती है, कौन से लैंडस्केप हैं, कौन से फॉरेस्ट एरिया के अलावा जो रिसोर्सेज हैं ये अवेलेबल हैं। तो उस लैंडस्केप की स्टडी के लिए उन फील्ड एक्सपर्ट्स को कम से कम दो दो साल के मास्टर डिग्री लेने होने जरूरी हो जाते हैं, तभी उनका किसी हायर इंस्टीट्यूट में सिलेक्शन होता है। और ये सारे प्रोग्राम चलाने के लिए स्पेस डिपार्टमेंट भी है जो environmental साइंटिस्ट और बाद में अगर वो जी I S की कोई ट्रेनिंग ले लेता है तो उसका बहुत बड़ा स्कोप है। वो सारी कंट्री का एक मैपिंग करता है नेचुरल रिसोर्स का, वो माइनिंग डिपार्टमेंट के मैप बनाता है, वो वाटर रिसोर्सेज के मैप बनाता है, फॉरेस्ट रिसोर्सेज के मैप बनाता है, और उसके लिए ग्राउंड में जाके आपको सारे डेटा इकट्ठे करने होते हैं। जो भी बंदा इस फील्ड में आए उसके लिए सबसे बड़ा मैंडेटरी है उसका फील्ड में इंटरेस्ट होना चाहिए, और उसके बाद वो खुद का कितना इक्विप्ड करता है कि वो एक कैमरा हैंडल करना भी जानता है, वो गाड़ी चलाना भी जानता है, वो जी पी एस भी यूज कर सकता है, वो जी I S भी जानता है। और जितना धीरे धीरे इंटरेस्ट होगा बच्चा अपने आप को इक्विप करेगा। और there are so many national और इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट जो उसको रेडीली एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है। हाँ, डेफिनेट एजुकेशन इंस्टीट्यूट में यू जी सी ने मैंडेटरी कर दिया कि जितने भी स्टेट यूनिवर्सिटीज है, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है, वहाँ पे environment science डिपार्टमेंट होना चाहिए। तो उसमें सिंपल सा प्रोसीजर है, एक मास्टर डिग्री के बाद वो बच्चे को नेट या स्लेट का एग्जाम जो स्टेट लेवल का होता है वो क्लियर करना होता है। उसके बाद वो असिस्टेंट प्रोफेसर सीधा फैकल्टी बन सकता है और उसके बाद फर्दर रिसर्च करते हुए एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर बन सकता है। तो ये तो एक एकेडमिक लाइफ हुआ और उसमें वो और बच्चों को, सोसाइटी को एजुकेट भी कर सकता है और रिसर्च भी अपनी कंटिन्यूस कर सकता है।
कुल मिलाकर देखें तो अगर इंटरेस्ट है किसी स्टूडेंट में environment से रिलेटेड वो कोर्स करना चाहता है तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं, बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि वो तीन कौन सी ऐसी फील्ड्स हैं जो बहुत ज्यादा पॉपुलर हैं आज के हिसाब से environmental फील्ड में, तो वो कौन सी हैं सर?
देखिए, उसमें सबसे बड़ा तो एक बायोडाइवर्सिटी और वाइल्ड लाइफ रिसर्चेज निकल के आया है, जो बड़ा फैसिनेटिंग है और रिक्वायर्ड भी है। दूसरा, जो डेवलपमेंट की इंडस्ट्रीज लग रही है उनमें हर एक कॉर्पोरेट सेक्टर को सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी में एनवायरमेंटलिस्ट को हायर करना पड़ता है। चाहे ई आई ए के लिए करे, बाद में अपने प्लांट को रन करने के लिए करे, तो भी उसको एनवायरमेंटलिस्ट की रिक्वायरमेंट है। वो चाहे थर्मल प्लांट है, वो चाहे हाइडल प्रोजेक्ट के प्लांट है, वो चाहे के एन एनर्जी के ऑयल एक्सप्लोरेशन के प्लांट है, या वो कोई सोलर एनर्जी के प्लांट्स हैं, उन सभी को एनवायरमेंटल साइंटिस्ट वहाँ पे हायर करके रखने होते हैं बड़े कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के अंदर। उसके बाद जो बचता है वो आता है आपका डे टू डे लाइफ में जो पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है, चाहे स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है, चाहे सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है, ये तीन फील्ड ऐसे हैं जिनमें रेडीली आदमी की रिक्वायरमेंट है and they can get job immediately. इसके अलावा अगर कोई स्किल्ड है तो वो अपना खुद का एक कंपनी बना के भी शुरू कर सकता है। environment इम्पैक्ट असेसमेंट का काम, हर माइनिंग प्रोजेक्ट को, हर डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट को एक ई आई ए का क्लियरेंस चाहिए and that E I A can be done by a registered society और रजिस्टर्ड कॉर्पोरेट हाउसेज। और वो बंदे हमारे जो पढ़े हुए बच्चे हैं, तीन चार ने जयपुर में, दिल्ली में, अपने गुड़गांव में ऑफिसेज खोले हुए हैं and they are earning very well. एक महीने के चार से पांच लाख रुपए वो टीम पूरा कमा लेती है और बहुत अच्छे से उनको। और चूंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने मैंडेट कर दिया, कोई भी माइनिंग प्रोजेक्ट, कोई भी डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट बिना environment क्लियरेंस के शुरू नहीं होगा। तो ये अपने आप में बहुत बड़े और रेगुलर स्कोप है। और बाद में इसमें जो नए एवेन्यूज निकल के आए हैं, जिस तरह से ये कोविड सिचुएशन बना है, हमें environmental हैबिटेट का भी स्टडी करना पड़ेगा।
तो सर यहाँ पर आपसे मैं जानना चाहूंगा कि जिस तरह से आपने बताया कि बहुत सारे अंडर ग्रेजुएट के लिए भी प्रोग्राम्स हैं, अगर मास्टर्स लेवल पर देखें हम तो कौन से ऐसे कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज हैं जो प्रोग्राम्स ऑफर करते हैं इस फील्ड के लिए?
मेरे ख्याल से अगर आप यू जी सी की साइट पे जाके देखोगे तो काफ़ी सारी स्टेट यूनिवर्सिटीज, अगर राजस्थान की बात करूँ तो महाराजा गंगा सिंह यूनिवर्सिटी जिसमें मैं काम करता हूँ, उसमें अकेली एक ऐसी यूनिवर्सिटी है स्टेट में जिसमें छः की छः फैकल्टीज हैं वहाँ पे। इसके अलावा अजमेर यूनिवर्सिटी भी कराती है, उदयपुर यूनिवर्सिटी भी कराती है, राजस्थान यूनिवर्सिटी भी कराती है, दिल्ली यूनिवर्सिटी भी कराती है। ऑलमोस्ट सारे स्टेट्स ने अपनी तीन से पांच यूनिवर्सिटियों में ये environment science डिपार्टमेंट खोल रखे हैं, क्योंकि अब ये यू जी सी ने मैंडेटरी कर दिया, जो भी नया सेंट्रल यूनिवर्सिटी खुलेगा चाहे स्टेट यूनिवर्सिटी खुलेगा, उसको environment डिपार्टमेंट खोलना मैंडेटरी है। तो मेरे ख्याल से थ्रू आउट कंट्री कम से कम तीस से चालीस environment डिपार्टमेंट हैं जो अलग अलग डिसिप्लिन में रिसर्चेज कराते हैं। और धीरे धीरे अब तो इतना स्कोप हो गया कि जो इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं वो भी मास्टर डिग्री environment की करवाना चाहते हैं। कईयों ने आई आई टीज़ ने वो प्रोग्राम शुरू किए हैं, कईयों ने डिस्टेंस एजुकेशन से भी शुरू किया, लेकिन चूंकि वो बहुत ज़्यादा टेक्निकल हो तो ही आप उसमें डिस्टेंस से कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल जी I S का आप करना चाहें तो जी I S का कोई डिप्लोमा है, post graduate diploma that you can do on the net, आप वाईफाई से भी कर सकते हैं, आप कहीं पे बैठ के ऑनलाइन कोर्सेज कर सकते हैं। बट ज़्यादातर प्रोग्रामों में आपको फील्ड में जाके सर्वे करने होते हैं और फील्ड सिचुएशन के अकॉर्डिंग अपना मैनेजमेंट का और कंजर्वेशन का प्लान देना होता है उनको। तो सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में भी ये है, सारी स्टेट यूनिवर्सिटी में ये है, कंट्री के सारे ओपन यूनिवर्सिटीज इसमें पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा और अंडर ग्रेजुएट डिप्लोमा भी कराती हैं, डिग्रीज भी करवाती हैं। इसी तरह से जो भी आई आई टीज़ हैं उनमें भी दिल्ली आई I T है, मुंबई आई I T है, चेन्नई है, ये सारे भी environment में आगे फर्दर प्रोग्राम टेक्निकल एजुकेशन में भी करवाते हैं।
तो ये बात यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स जो अभी हमें देख रहे होंगे तो उनके लिए ये बात भी है कि सिर्फ आई I T में इंजीनियर्स ही नहीं आते, वहाँ से एनवायरमेंटलिस्ट भी निकलते हैं। तो सर आपसे यहाँ पर एक चीज़ मैं जानना चाहूँगा कि आ, हमने बात करी कि टेक्निकल जो है सर्टिफिकेशन और कोर्सेज और पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्सेज में टेक्निकलिटीज की बहुत ज़रूरत होती है, तो जिसमें कि हम बात करते हैं कि अगर क्लास ट्वेल्थ आपने किया है साइंस स्ट्रीम से तो ही आप यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। पर क्या ऐसा भी है कि जिन्होंने आर्ट्स या ह्यूमैनिटीज पढ़ा हुआ है, क्या उनके लिए भी कोई ऑप्शंस हैं, सर्टिफिकेशंस हैं कि वो इस फील्ड में आ सकते हैं?
बिल्कुल, कई सारी यूनिवर्सिटीज है, जैसे जम्मू यूनिवर्सिटी है वो मास्टर ऑफ आर्ट्स देती है, तो उसमें किसी भी डिसिप्लिन का ग्रेजुएशन आएगा तो वो कर सकता है। इसी तरह से जी I S के जो डिप्लोमा environment के होते हैं उसमें किसी भी डिसिप्लिन का बच्चा आके साल दो साल की ट्रेनिंग लेके जी I S का मास्टर बन सकता है। इसी तरह से जो रूरल डेवलपमेंट के प्रोग्राम है, जो अर्बन मिनिस्ट्री है, वो भी कई तरह के नेचुरल रिसोर्स के प्रोग्राम करवाती है जिसमें वो लोगों को सोशल साइंसेस से भी लेती है, क्योंकि हमें किसी ई आई ए करने के लिए भी सोशो इकोनॉमिक्स की जरूरत होती है। तो ऐसा नहीं है कि कंडीशन is the same कि आपका इंटरेस्ट होना जरूरी है, whether you are from arts, whether you are from commerce, whether you are from science, whether you are from medical, engineering science, the only thing you must have interest and your goal, then you have sky is the limit.
एंडलेस स्कोप है। आपको बहुत अच्छे रिसोर्स मिलते हैं, आपको बहुत अच्छा रिवार्ड मिलता है, बहुत अच्छे पैकेजेस मिलते हैं अगर टर्म्स की बात करें, बट आपके अंदर कम से कम एक ये इंटरेस्ट और एक जील होना चाहिए, ये आपका इंटेंशन होना चाहिए कि नहीं मेरे को कंट्री को सर्व करना है या मेरे को इस नेचर को सर्व करना है। खाली अर्निंग के लिए तो there are so many scope, you can do anything you want, but अगर कोई वास्तव में environment को सर्व करना चाहे तो इससे अच्छा कोई स्कोप नहीं है, इससे अच्छा कोई सब्जेक्ट नहीं है।
प्रोफेसर अनिल, हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आपने बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज जो हैं स्टूडेंट्स के लिए, वो कैसे अपने career को बना सकते हैं environment में, उसके बारे में बात करी। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात आप सभी के लिए है स्टूडेंट्स जो अभी हमें देख रहे हैं कि अगर आपका इंटरेस्ट है, वो कोई भी फील्ड हो, जैसा कि आपने भी बताया प्रोफेसर अनिल, जैसा कि अगर इंटरेस्ट है तो आप अपने career को उस फील्ड में लेकर जाइए और वहां पर आप बहुत अच्छा काम कर सकते हैं। लेकिन सिर्फ क्या जरूरत है, इंटरेस्ट की जरूरत है। तो फ्रेंड्स, ये थे हमारे साथ प्रोफेसर अनिल कुमार, जिन्होंने हमें बताया कि किस तरह से आप अपने career को चूज कर सकते हैं environment की फील्ड में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, उन सभी के साथ शेयर करें जो चाहते हैं इस फील्ड में आना, यानी कि environment की फील्ड में आना। और आप यूं ही देखते रहें Jagran Josh dot com.